वेलकम टू माई चैनल पारोज किचन और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हम कोविड नाइंटिन से आज सब लड़ रहे हैं तो उसके लिए हमें चाहिए कि हमारा जो इम्मुनिटी सिस्टम है वहात ही स्ट्रॉंग रहे तो उसको स्ट्रॉंग बनाने के लिए मैंने यहा गिलोई इस तरह का होता है। गिलोई की एक स्टिक लिए मैंने के और इसको अच्छे से हम इस तरह से क्रश कर लेंगे कुंगे। इसलिकि इसको आशारा रस हमारे पानी में आच्छे से आ जाए ह। और यह मैंने लिए है एक इंच अद्रक का टुकडा इसको साफ करके से biggest survey का उतार लिया है यह कच्ची हल्दी यह भी एक इंच लिया है मैंने यह मोटी लाइची लिया है एक लेंगे दालची नी का टुकड़ा यह भी एक इंच है मैंने यहाँ पर लिये हरी इलाइची का पाउडर अगर आपके पर साबूत है तो आप दो इलाइची ले सकते हैं दो लॉंग लिया है मैंने और दस पंदा काले मिच्ची और लिया है यहाँ पर मैंने दो आवला जिसको मैंने कद्दू कस कर लिया है छे से साथ तुलसी के पत्ते और एक तेज पत्ता अब सबसे पहले हम क्या करेंगे यह कच्ची हल्दी अद्रक इनको अच्छे से कूट लेंगे आप चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं इसमें मैंने आड़ किया है दालचीनी, मोटे लाइची, काले मिर्च और लॉंग इनको भी अच्छे से कूट लेंगे कूटने से क्या होगा कि सब चीजों का रस जो है जूस बहुत अच्छे से पानी के अंदर आ जाएगा और सब का फ्लेवर बहुत बढ़िया से आएगा यह अच्छे से हमने सब को कूट लिया है और यह मैंने एक बरतन लिया है इसके अंदर मैंने लिया है 1.5 लीटर पानी यह मैंने दो टाइम केस आप से बनाया है इसको आप दो बार लें दिन में तो बहुत ही अच्छा है इम्मिनुटी को बढ़ाएगा इसमें हम सब क्रश की हुई चीजों को डाल देंगे और यह मैंने तेज पत्ता भी डाल दिया है तुलसी के पत्ते आवला और यह गिलोए और यह मैंने छोटी लैच्छी का पाउडर डाल दिया है बस अब को ढग देंगे जब तक कि इसमें बॉइल ना आ जाए यह बॉइल आ गया है अब हम गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करेंगे और इसको बहुत अच्छे से पकाएंगे कम से कम 15-20 मिन्ट के लिए इसमें जो भी सारी चीज़े हैं सभी बहुत ही फायदे मंद हैं इसको जरूर बना के पीना चाहिए इससे हमारा इमिनिटी सिस्टम जो है वो बहुत ही स्ट्रॉंग बनेगा यह देखिए हमारा कड़ा जो है वो तयार है यह सब को मैंने अच्छे से चान लिया है आप वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्स फॉर वाचिंग झाल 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 झाल